दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बच्चों के लिए भी आ गया कोरोना का टीका, 12 प्लस के लिए जायडस कैडिला की वैक्सीन को मिली मंजूरी। जी हां, पूरी दुनिया में अभी कोरोना से जंग खत्म नहीं हुई है। इस महामारी से जारी लड़ाई के बीच खुशखबरी भी आई है। 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों के लिए भी वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है। Drugs controller general of India ने जायडस कैडिला वैक्सीन के आपातकाल इस्तेमाल की इजाज़त दे दी है। यह दुनिया की पहली भारत में बनी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है जो डीएनए पर आधारित है। यह वैक्सीन वयस्क के अलावा 12 साल से ज़्यादा की उम्र के बच्चों को लगाई जाएगी। बड़ी खबर, राज्य में अब सड़क दुर्घटना में पीड़ित को तत्काल मिलेगा मुआवजा, अधिसूचना जारी, मौत पर आश्रितों को पाँच लाख रुपए देगी सरकार। जी हाँ, सड़क दुर्घटना में होने वाले मौत या घायल होने पर दिए जाने वाले अंतरिम मुआवजा का भुगतान अविलंब किया जाएगा। राज्य कैबिनेट से इसकी मंजूरी मिलने के बाद परिवहन विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। विभाग ने जिले को भेजे पत्र में कहा है कि मृत्यु की स्थिति में मृतक के आश्रित या गंभीर रूप से घायल व्यक्ति को तत्काल अंतरिम मुआवजा का भुगतान किया जाए। सचिव संजय कुमार अग्रवाल की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि मोटर वाहन दुर्घटना में किसी व्यक्ति की मौत होती है तो उनके निकटतम आश्रितों को पाँच लाख अंतरिम मुआवजा देना है, जबकि गंभीर रूप से घायल व्यक्ति को पचास हजार की सहायता देनी है। पंद्रह सितंबर 2021 से यह आदेश प्रभावी होगा। मुआवजा देने के लिए अनुमंडल पदाधिकारी को दुर्घटना दावा जांच पदाधिकारी तो जिला अधिकारियों को दुर्घटना दावा मूल्यांकन पदाधिकारी बनाया गया है। सीएम नीतीश कुमार का बड़ा ऐलान, बिहार के इन कर्मचारियों को मिलेगी बढ़ी हुई सैलरी। जी हां, बिहार के कर्मचारियों और पेंशनधारियों के लिए सीएम नीतीश कुमार ने बड़ा ऐलान किया है। सीएम नीतीश कुमार के कर्मचारियों को बढ़ी हुई सैलरी देने का आदेश दिया है। बिहार सरकार के निर्देश पर वित्त विभाग द्वारा गुरुवार को सरकारी सेवक एवं पेंशन धारकों को अट्ठाईस फीसदी महंगाई भत्ता का स्वीकृति का संकल्प जारी कर दिया है। विभाग के सचिव लोकेश कुमार सिंह द्वारा जारी संकल्प के अनुसार एक जुलाई से बढ़ दर से महंगाई भत्ता का भुगतान किया जाएगा और बढ़ी हुई दर से महंगाई भत्ता का भुगतान सितंबर के वेतन में जोड़कर होगा। बड़ी खबर, बिहार में छोटे इलाकों का सर्वे शुरू, पहुंचेगा नल जल योजना का शुद्ध पानी। जी हां, राज्य भर में नल जल योजना के तहत लोगों तक शुद्ध पानी पहुंचाने का काम चल रहा है और निन्यानवे प्रतिशत से अधिक इलाकों में काम शुरू कर लिया है। इसके बावजूद इस योजना के तहत छोटे इलाकों को चिन्हित करने का काम पीएचडी एवं पंचायती राज विभाग के माध्यम से शुरू किया जा रहा है।
ताकि छोटे घरों, इलाकों और कस्बों तक लोगों को शुद्ध टैब से पानी मिल सके। इसको लेकर विभाग ने प्रस्ताव तैयार करने का निर्णय लिया है, जिसमें छोटे सभी गांव बसावटों का पूरा ब्यौरा होगा, जिसके बाद छोटे गांव बसावट व घर में योजना के तहत टैब लगाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नल जल योजना के तहत एक करोड़ बहत्तर लाख बीस हजार परिवारों को शुद्ध नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य है, जिसमें से एक करोड़ तिरसठ लाख पाँच सौ से अधिक परिवारों को नल से शुद्ध पानी पहुंचा दिया गया है। बड़ी खबर, पटना यूनिवर्सिटी में नामांकन के लिए फॉर्म भरने की तिथि बढ़ी, अब इस तिथि तक कर सकते हैं आवेदन। जी हाँ, पटना विश्वविद्यालय ने राज्य में बाढ़ की स्थिति को देखते हुए स्नातक नियमित कोर्स, सेल्फ फिनांस कोर्स एवं व्यावसायिक कोर्स में नामांकन के लिए फॉर्म भरने की तिथि बढ़ा दी है। अब छात्र 31 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। पहले आवेदन करने की अंतिम तिथि 20 अगस्त तय की गई थी। बीएसएससी, बीए एवं बीकॉम रेगुलर एवं सेल्फ फाइनेंसिंग कोर्स में नामांकन के लिए पटना विश्वविद्यालय ऑनलाइन आवेदन ले रहा है। बड़ी खबर, पंचायत चुनाव में बूथों पर होगा बायोमेट्रिक मशीन, बिहार में पहली बार होगा इसका इस्तेमाल। फिंगरप्रिंट, फेस रीडिंग और पलक झपकते वीडियो क्लिप से रोका जाएगा बोगस वोट। जी हाँ, बिहार में पंचायत चुनाव इस बार कई मामलों में खास होने वाला है। पहली बार ईवीएम से चुनाव होने के साथ साथ वोटरों की पहचान के लिए बूथों पर बायोमेट्रिक मशीन की मदद लेने की तैयारी है। ऐसा होने से फर्जी वोटरों को रोका जा सकता है। बायोमेट्रिक मशीन से जुड़ा पहले चरण का ट्रायल पूरा हो गया है, जल्द दूसरे चरण का ट्रायल होगा। इसके बाद इस पर होने वाले खर्च का पूरा प्रस्ताव बनाकर सरकार को भेजा जाएगा। सरकारी की सहमति के बाद ही चुनाव में बूथों पर बायोमेट्रिक मशीन लगाने का अंतिम फैसला होगा। बड़ी खबर, राज्य में विभागों में एई की नियुक्ति को लेकर बड़ा फैसला। पटना हाईकोर्ट ने कहा, विश्वविद्यालय द्वारा जारी सर्टिफिकेट पेश नहीं करने पर नहीं रद्द की जा सकती है उम्मीदवारी। जी हाँ, राज्य के विभिन्न विभागों में असिस्टेंट इंजीनियर यानी कि सिविल इंजीनियर के पद पर नियुक्ति को लेकर बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा अर्हता प्राप्त उम्मीदवारों की उम्मीदवारों को रद्द कर दिया गया था। इस मामले में पटना हाईकोर्ट ने कहा कि इनकी उम्मीदवारी इस आधार पर रद्द नहीं की जा सकती है कि ये विश्वविद्यालय द्वारा जारी सर्टिफिकेट पेश नहीं कर सके हैं। कोर्ट ने अपने आदेश में अन्य बातों के अलावा यह भी कहा है कि जैसा कि साक्षात्कार पत्र में यह स्पष्ट रूप से कहा गया है कि साक्षात्कार के बाद भी यह निर्णय लेने का अधिकार आयोग के पास सुरक्षित है कि कोई उम्मीदवार अपेक्षित शैक्षणिक योग्यता रखता है या नहीं। ऐसी स्थिति में आयोग स्वतंत्र होगा यह निर्णय लेने के लिए कि याचिकाकर्तागण बीटेक की योग्यता आवेदन की अंतिम तिथि को रखते हैं या नहीं। भारत ने निभाई दोस्ती, पटना से एनडीआरएफ ने नेपाल के लिए रवाना किया 28 ट्रक बाढ़ राहत सामान, दोनों देशों के बीच मजबूत होगी दोस्ती। जी हाँ, बाढ़ सिर्फ बिहार या देश के अंदर ही नहीं, नदियों में आई बाढ़ की मार हमारे पड़ोसी देश नेपाल भी झेल रहा है। वहां के लोग भी बाढ़ की वजह से काफी परेशान हैं। नेपाल के बाढ़ प्रभावित इलाकों के लोगों को अपने घरों को छोड़कर दूसरा ठिकाना तलाशने पड़ रहे हैं या राहत कैंप में शरण लेना पड़ रहा है।
हालाँकि वहाँ उपलब्ध कराई जा रही सुविधाएँ कम पड़ रही है। वहाँ की समस्याओं को देखते हुए ऐसे में भारत ने अपने कदम बढ़ाए हैं। नेपाल के साथ अपनी दोस्ती निभाई है, अपने मित्रवत संबंधों को और मजबूत करने की कोशिश की है। दरअसल शुक्रवार को पटना से नेपाल के लिए 28 ट्रक बाढ़ राहत सामान भेजे गए हैं। इन ट्रकों के जरिए family ridge tent, plastic sheet, synthetic sleeping mat सहित दूसरे जरूरी सामान भेजे गए हैं। ट्रकों के जरिए सामान भेजने की पूरी प्रक्रिया पटना के बिहटा स्थित एनडीआरएफ की नौवीं बटालियन ने किया है। बड़ी खबर, राबड़ी आवास पहुँचे तेज प्रताप, तेजस्वी से मुलाकात नहीं होने पर भड़के, कहा दो भाइयों के बीच आ रहे हैं संजय यादव। जी हां, राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह और तेज प्रताप यादव के बीच का घमासान अब लालू परिवार के घर के भीतर तक पहुँच गया है। एक और तेज प्रताप जगदानंद सिंह पर खुलकर हमला कर रहे हैं तो वहीं दूसरी ओर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि हम हैं तो सब ठीक हो जाएगा। इसी बीच शुक्रवार को तेज प्रताप राबड़ी आवास पहुँचे। तेज प्रताप ने तेजस्वी यादव के बेहद करीबी संजय यादव पर गंभीर आरोप लगाए हैं। राबड़ी आवास के बाहर तेज प्रताप ने मीडिया से कहा कि हम दोनों भाइयों के बीच बातचीत हो रही थी, इसी बीच संजय यादव आ गए और तेजस्वी यादव को लेकर चले गए। उन्होंने कहा कि संजय यादव हमको रोकने वाले कौन हैं? उन्होंने हम दोनों भाइयों के बीच चल रही बातचीत को भी बीच में ही रोक दिया है। प्रताप ने कहा कि संजय यादव ना तो तेजस्वी से मिलने दे रहे हैं और ना ही बात करने दे रहे हैं। वहीं आगे तेज प्रताप यादव ने कहा कि हम अपनी बात पर अभी भी कायम है, जो हमने ठाना है उसे पूरा करके रहेंगे। दूसरी ओर आरजेडी में घमासान के बीच तेजस्वी की तेज प्रताप को नसीहत, माता पिता के संस्कारों को न भूले। जी हां, आरजेडी में मचे घमासान के बीच शुक्रवार की शाम नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव दिल्ली रवाना हुए। माना जा रहा है कि तेज प्रताप और जगदानंद सिंह के बीच जारी जुबानी जंग को लेकर तेजस्वी लालू यादव से बातचीत करेंगे। दिल्ली रवाना होने से पहले पत्रकारों ने जब तेजस्वी यादव से सवाल किया गया कि क्या तेज प्रताप यादव मुलाकात के लिए आए थे, तो उन्होंने कहा कि उनसे मुलाकात हुई है, लेकिन जिस समय वे मुलाकात के लिए आए थे उसी समय विपक्षी दलों की साझा बैठक शुरू हो गई थी। तेजस्वी ने आगे कहा कि वे भले ही मेरे बड़े भाई हैं, लेकिन माता पिता ने हमें यह संस्कार दिया है कि हम बड़ों का कैसे आदर करें, चाहे कोई भी हो। अनुशासनहीनता ठीक नहीं है। पार्टी के अंदर अनुशासनहीनता होने से परेशानी होती है। तेजस्वी ने दो टूक शब्दों में कह दिया है कि नाराजगी होती रहती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बड़ी खबर, डिप्टी सीएम का अधिकारियों को निर्देश, शिविर में नहीं आने वालों को घर पहुंचाए सूखा राशन। जी हां, उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि राहत शिविर में बाढ़ प्रभावित लोगों को भोजन सहित अन्य सुविधाओं की व्यवस्था की गई है। शिविरों में नहीं आने वालों को घर तक सूखा राशन पहुंचाया जाएगा। भागलपुर में बड़ी संख्या में सामुदायिक किचन शुरू किए गए हैं। उप मुख्यमंत्री ने शुक्रवार को अधिकारियों के साथ बाढ़ की स्थिति और राहत कार्यों की समीक्षा की। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि कुछ शिविरों में बोरिंग खराब होने की शिकायत मिली है, डीएम को तत्काल उसकी व्यवस्था करने का निर्देश दिया गया है।
बड़ी खबर, BSB DElEd face to face परीक्षा 2022 के आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ी। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने द्विवर्षीय डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि डीएलएड फेस टू फेस प्रशिक्षण सत्र 2020-22 के प्रथम वर्ष और प्रशिक्षण सत्र 2019-21 के द्वितीय वर्ष के सैद्धांतिक विषयों की परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ा दी है। अभ्यर्थी अब बिना विलंब शुल्क के 24 अगस्त तक आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। भरने व शुल्क जमा करने को लेकर विस्तृत नोटिस और ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र बीएसबी की website secondary dot Bihar board online dot com पर उपलब्ध है। बड़ी खबर, नीतीश सरकार का राज्य कर्मचारियों को तोहफा, इलाज पर 10 लाख रुपए तक खर्च कर सकेंगे। जी हाँ, बिहार के साढ़े चार लाख कर्मी अपने और आश्रितों के इलाज पर अब 10 लाख रुपए तक खर्च कर सकेंगे। इसके लिए उन्हें सिर्फ विभागीय स्तर से ही मंजूरी लेनी होगी और इलाज पर खर्च की गई राशि की प्रतिपूर्ति की जा सकेगी। 10 लाख रुपए से अधिक राशि इलाज पर खर्च होने पर उसकी पूर्ति के लिए वित्त विभाग की सहमति लेनी होगी। बड़ी खबर, दक्षिण बिहार में बना विशेष चक्रवाती क्षेत्र 23 तक मध्यम से भारी बारिश के आसार। जी हां, बिहार में अगले चार दिन 23 अगस्त तक मध्यम से भारी बारिश के आसार है। दरअसल झारखंड के सटे दक्षिणी बिहार में एक विशेष चक्रवाती क्षेत्र बना हुआ है। इसकी वजह से प्रदेश में लगातार अच्छी बारिश होने के आसार है। आईएमडी की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक बिहार में अभी तक 800 मिलीमीटर से अधिक बारिश हो चुकी है। यह बारिश सामान्य से 16 प्रतिशत अधिक है। और अंत की बड़ी खबर, छत्तीसगढ़ स्टेट पावर कंपनी में परिचारक के 1500 पदों पर भर्तियां। जी हां, Chhattisgarh state power distribution company limited की वेबसाइट के माध्यम से Chhattisgarh state power holding company limited में परिचारक के 1500 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 21 अगस्त 2021 से शुरू होंगे। वहीं आवेदन की अंतिम तिथि 20 सितंबर 2021 निर्धारित की गई है। आवेदन शुल्क की बात करें तो अनारक्षित और ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये, वहीं एस सी के लिए दो सौ रुपये रखा गया है। वेतनमान की बात करें तो चौदह हजार आठ सौ से तैंतीस हजार तक वेतनमान मिलेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं परीक्षा पास होना जरूरी है। ऑनलाइन आवेदन के लिए आप C S P D C L dot C O dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि सरकार के द्वारा बिहार पंचायत चुनाव के बूथों पर फिंगरप्रिंट लगाने का फैसला सही या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।